हेलो फ्रेंट्स तो आप सभी का मेरी चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है तो आज हम बात करने वाले हैं इंग्लाज देवी माता के मंदिर के बारे में जहां हिंदू और मुश्लिम दोनों एक साथ माता की पुझा करते हैं तो चलिए इस वीडियों शुरू करते हैं यह हिंदू दर्म के सक्तिवाज संप्रदाय में एक्यान सक्तिपीटों में से एक हैं मंदिर एक छोटी सी प्राक्रूतिक गूफा में हैं जहां देवी की कोई मानव निर्मी छवी नहीं है इंगलाज मतेश्यों के एक छोटे से दिव्यरूप में उनकी पुझा की जाती है और पत्थर पर शिंदू लगाया जाता है जो संबवत सान को संस्कृत नाम इंगुला देता है और जो वर्तमान नाम इंगलाज की जड़ है इंगलाज देवी की कुपा बलुचिस्तान में ल्यारी तैसिल के सुदूर पहाड़ी इलागे में एक संक्री गाटी में है यह उत्तर पश्चिम में 160 मिल अरब सागर से 12 मिल अंत दर्शिय और सिंदू के मुहाने के पश्चिम में 80 मिल दूर यह इंगल नदी के पश्चिमी टेट पर मकरांड रेकिस्तान में किर्थर परवच उंकला के अंत में है इस सक्तिपीट तक पहुंचने के लिए आपको पाकिस्तान सरकार से इजाज़त लेनी पड़ेगी क्योंकि यह सक्तिपीट पाकिस्तान में हिंगलाज और उसके आसपास के अन्य पुजास्थालों में गनेश्देव, माताकाली, गुरु गुरकनाथ, रम्मकूद, तीरकूद, गुरु नानक खारो, रामजरोखा बेथक और 84 परवद पर अनिलकून, चंद्रगूब, खरी रिवर और अगोर पुजा शामिलें पाकिस्तान में मुसल्मान देवी हिंगलाज को नानिक का मंदिर और नानिका हज़ भी कहते हैं, इस स्थान पर आकर हिंदू और मुसल्मान का पेदबाव मिट जाता है, दोनों ये वक्ति पुरुवक माता की पुजा करते हैं इंगलाज देवी के विशे में पुराण में प्रम्म वैवर्थ पुराण में कहा गया है कि जो एक बार माता इंगलाज के दर्शन कर लेता है, उसे पूर्वजनम के कर्मों का डण नहीं भुगतना पड़ता है ऐसा माना जाता है कि पुर्शुराम जी द्वारा 21 बार छत्रियों का अंध किये जाने पर बचे हुए छत्रियों ने माता इंगलाज से प्रान रक्षा की प्रात्ना की, माता ने छत्रियों को प्रम्म छत्रिय बना दिया, इस से पुर्शुराम से इन्हे अपैदान मिल गय एक मानने ता यह भी है कि रावण के बड़ के बाद बगवान राम को प्रम्म हक्त्या का पाप लगा इस पाप से मुक्ति पाने के लिए बगवान राम ने भी इंगलेज देवी की यात्रा की थे बगवान राम ने यहां पर एक यगनब भी करवाया था तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही इस वीडियो को लाइक किए शेर किए और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब किए तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो